नमस्कार ट्रेडर, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में Backtest Trader में। आज हम van k tharp साहब की किताब trade your way to financial freedom का चैप्टर वन को समराइज़ करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन किताब है दोस्तों financial freedom के लिए, साथ ही साथ आपको अपने आप को पहचानने के लिए आप अपना सेटअप ढूंढ सकते हैं। तो हम इसमें क्या-क्या चीज़ें देखेंगे, तो पहला पार्ट है यहाँ पर आप देख सकते हैं the most important factor in your success you. आपके सक्सेस का फैक्टर इम्पोर्टेंट फैक्टर आप हैं, जिसमें हम चैप्टर वन को कवर करेंगे। साथ ही साथ चैप्टर टू भी इसके अंदर आएगा, चैप्टर थ्री भी इसके अंदर आएगा। चैप्टर वन में हम जानेंगे कैसे हमें एक होली ग्रेल सिस्टम डेवलप करना है जो हमारे अनुसार फिट बैठता हो, जिसमें हमारे पोजीशन साइजिंग के अनुसार, रिस्क मैनेजमेंट के अनुसार फिट बैठता हो। दूसरा देखेंगे हम जजमेंटल बायसेस देखेंगे कि क्यों ज़्यादातर लोगों के लिए मार्केट के मार्केट को मास्टरिंग करना डिफ़िकल्ट है। तीसरा में हम जानेंगे अपने ऑब्जेक्ट का पता लगाने के बारे में जानेंगे। तो ये हो गया, जिसमें हम टॉम बस्सो की स्टोरी सुनेंगे, साथ ही साथ सेटिंग योर ऑब्जेक्ट इसके बारे में जानेंगे। पार्ट टू में जानेंगे हम conceptual of your trading system. फिर हम जानेंगे पार्ट थ्री में जानेंगे हम understanding the key part of your trading system. तो इस प्रकार से इसमें आ, देख सकते हैं, इसमें टोटल बारह चैप्टर हैं यहाँ पर। देख पार्ट वन शुरू करते हैं, जिसमें हम जानेंगे the most important factor in your success आप हैं। आपके सफलता का सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर आप हैं। कैसे? इस किताब में दो चीज़ें हम सीखने को मिलेगी। पहला है होली ग्रेल सिस्टम डेवलप करना है, साथ ही साथ हमें हेल्प करेगा कैसे एक विनिंग सिस्टम जो हमें सही समय पर जो हमारे लिए सही हो विनिंग सिस्टम डेवलप करेंगे। तो दो इम्पोर्टेंट चीज़ें यहाँ पर लेखक बताते हैं। होली ग्रेल सिस्टम ये नहीं है कि कोई भी आप सेटअप बता देता है तो वहाँ पर बाय सेल सेल साइड दोनों तरह का सिस्टम देता है। आपको ये देखना है कि आपका जो financial freedom है, आपका जो रिस्क मैनेजमेंट है, आपकी साइकोलॉजी है, वो वहाँ पर फिट बैठना चाहिए, तभी वो होली ग्रेल सिस्टम माना जाएगा, नहीं तो नहीं है। ये दूसरे के लिए होली ग्रेल सिस्टम हो सकता है। तो चैप्टर वन में हम जानते हैं the legend of holy grail. Holy holy grail का मतलब ये नहीं है कि कोई आपको बता देता है कि एग्जाम्पल के लिए बताता है, लेखक बोलते हैं कि कोई आपको वॉलेटिलिटी ब्रेकआउट रेंज बताता है कि ये पुराने रेंज को अगर प्राइस तोड़ता है तो ऊपर जाता है, तो इस प्रकार से ब्रेकआउट मिलता है, तो ये सेटअप परफेक्ट काम करता है। लेकिन क्या आ, ये आपके अनुसार फिट बैठता है, क्या आप इसमें कितना रिस्क लेते हैं, कहाँ पर एंट्री करेंगे, ये सारी चीज़ें आपके क्या ये बताता है, नहीं बताता। तो यहाँ पर ये बोलते हैं कि क्या ये जो कैपिटल साइज रहेगा, क्या आपके प्रोटेक्ट मनी मैनेजमेंट को प्रोटेक्ट करेगा, आपके कैपिटल को प्रोटेक्ट करेगा? जी जो ये अभी जो ब्रेकआउट वाला सिस्टम बताया उन्होंने, क्या ये आप सही समय पर प्रॉफिट ले पाएंगे? आप कितनी क्वांटिटी बाय सेल करेंगे जब सिग्नल मिलेगा तो? साथ ही साथ दो ये जो डिज़ाइन किया गया है कितनी बार काम करेगा, क्या इसमें आपने बैक टेस्टिंग किया है? तो ये होता है, कोई भी सिस्टम आपको बताता है जो होली होली ग्रेल आप मानते हैं, क्या वो, क्योंकि हर आदमी का एक्सपीरियंस होता है, उसका स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर के अनुसार ही आदमी वो उस सेटअप में होली ग्रेल सिस्टम में entry exit risk management psychology जुड़ा होता है। तो उसके अनुसार ही ना वो स्ट्रक्चर आपके दिमाग में नहीं रहेगा तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। तो उसके लिए एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस के अनुसार ही वो स्ट्रक्चर बनेगा, तभी आप इसमें कुछ कर पाएंगे। तभी यानी अपने आप को उसमें ढालना है, उस सिस्टम में आपको देखना है कि आपका सिस्टम जो है ना आप उसमें फिट बैठते हैं कि नहीं, तभी वो होली ग्रेल सिस्टम माना जाएगा। इसी को लेखक यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं। अगला देखते हैं द होली ग्रेल मेटाफोर। तो यही बताते हैं कि जब आपको बिलीफ होना चाहिए कि जो सिस्टम है जो आप आपके अनुसार काम कर रहा है कि नहीं, यानी कि आप उसमें कैसे फील कर रहे हैं, आपका रिस्क मैनेजमेंट कैसे काम करेगा। तो इसी को बोल रहे हैं कि people make money in the market by the finding the, यदि आप खुद को उस सिस्टम में पाते हैं, आपका पोटेंशियल, आपका जो एंट्री करने का तरीका, रिस्क मैनेजमेंट के तरीका, उस सिस्टम में आपको अंदर खोजना होगा, अपने आप को खोजना होगा, तभी आप होली ग्रेल सिस्टम बना पाएंगे। अगला जो पॉइंट ये बताते हैं कि आपको कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम में नकारात्मक और सकारात्मक दोनों पहलू मिलेंगे, तो दोनों को आपको एक्सेप्ट करना सीखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपको जीत जीत ही मिलेगी, कभी हार भी मिलेगी, उसे भी तभी आप एक ट्रेडर बन पाएंगे। इसको लेखक यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं। यहाँ पर बताते हैं कि what is the really important of trading, trading में इम्पोर्टेंट चीज़ें क्या है। तो अपने आप को ट्रेडिंग सिस्टम में पाना ही होली ग्रेल सिस्टम है। तो ये बताते हैं तीन चीज़ें हैं जो ज़रूरी है। जितने भी बड़े लोगों ने आ, के इम्पोर्टेंट चीज़ होते वो है खुद को रिस्क की, खुद के रिस्क को कंट्रोल करना उनको आता था। अगला पॉइंट जो ये बताते हैं कि उनका सक्सेस रेशियो कम था, लेकिन उनका जो ना पोजीशन साइजिंग सही था कि, कि कितना टाइम पर कितना पोजीशन साइजिंग इस्तेमाल करना है। तीसरा फैक्टर ये है कि उनके अंदर पेशेंस था और सही समय पे एंट्री करने का वो था, अपॉर्चुनिटी सही इंतज़ार करने का पेशेंस था और राइट टाइम पे एंट्री करने का पेशेंस था। ये तीन चीज़ें हैं।
अगला है, हम देखते हैं कि देखिए कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम में ना तीन चीज़ें होती है। पहला तो आपका सिस्टम आता है, फिर साइकोलॉजी, फिर मनी मैनेजमेंट। तो यहाँ पर तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। तो सिक्सटी परसेंट जो होता है ना वो साइकोलॉजी का पार्ट होता है, सिक्सटी परसेंट साइकोलॉजी का पार्ट होता है, तीस परसेंट मनी मैनेजमेंट होता है। ये ये सिक्सटी परसेंट रोल अदा करता है, ये थर्टी परसेंट। और जो आपका टूल है को भी ट्रेडिंग सिस्टम, चाहे होली ग्रेल मान लीजिए जिसमें आप फिट बैठते हैं, तो वो दस परसेंट ही होता है। तो ये तीन चीज़ें हैं जो लेखक यहाँ पर बताते हैं। तो यहाँ पर एग्जांपल देते हैं कि एट से कोटा, एट से कोटा कौन है, मार्केट विजार्ड में इन, इनका इंटरव्यू लिया गया था। तो उन्होंने दोंदिन चैनल, डोंजिन चैनल और सिंपल मूविंग एवरेज का इस्तेमाल करके उन्होंने बहुत सारा पैसा कमाया। लेकिन उनके माइंड में एक स्ट्रक्चर बैठा हुआ है, यानी कि उसका एक्सपीरियंस बैठा हुआ है। जब तक कि उसका जो एक्सपीरियंस है वो उसके माइंड में घूमता रहता है। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर आपके दिमाग में पैदा होगा, उसका स्ट्रक्चर बनेगा, तभी आप पैसा कमा पाएंगे। हालांकि ये भी मैं आप लोगों की बता दूंगा तो आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। उसका स्ट्रक्चर आपके दिमाग में क्रिएट होना चाहिए, उसके दिमाग में, तभी आप पैसा बना पाएंगे। सिस्टम तो काम कर रही है, लेकिन आप उसमें बना क्यों नहीं पा रहे हैं? यही कारण है जो लेखक यहाँ पर बताते हैं कि क्या आपका दिमाग है उसमें स्ट्रक्चर बनाया पाया है, उसका पिक्चर बना पाया है। तो यही चीज़ें यहाँ पर लेखक बता रहे हैं। अब बात आती है मॉडलिंग करना। मॉडलिंग करना जैसे कि आप जो भी ट्रेडर बनना चाहते हैं, जैसे पावर ऑफ स्टॉक ट्रेडर बनना चाहते हैं, सुभाष पानी जी, या फिर घनश्याम टेक बनना चाहते हैं, या फिर बूमिंग बुल्स के जो ट्रेडर हैं उनकी तरह बनना चाहते हैं, तो आपको उनको तरह मॉडलिंग करना पड़ेगा कि वे कैसे सोचते हैं, उनका सोचने का तरीका क्या है, उनका थिंकिंग पैटर्न क्या है, तभी आप उनके जैसा ट्रेड कर पाएंगे। नहीं तो आपको कोई भी एक सिस्टम बता देगा जो काम करता है, लेकिन आप कुछ नहीं कर पाएंगे। इसी को लेखक यहाँ पर बता रहे हैं।